हाँ तो दोस्तों आज हम बात करेंगे वेटनरी सर्जरी की। तो देखो सर्जरी से संबंधित कुछ शब्दावली है उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सर्जरी किसे कहते हैं। तो मेडिसिन की वह शाखा जिसमें हस्तकौशल का उपयोग करके घाव, चोट, विकृति एवं बीमारी का उपचार किया जाता है उसे क्या बोलते हैं हम? सर्जरी कहते हैं। यानी कि कह सकते हैं कि चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत शरीर के दोषों, चोटों एवं विकृतियों को हाथ व उपकरणों की सहायता से ठीक किया जाता है उसे क्या बोलते हैं हम? सर्जरी कहते हैं। अब देखो फादर ऑफ सर्जरी कौन है अपने? सुश्रुता है, ठीक है। अब देखो सर्जन क्या होता है, अगला पॉइंट है सर्जन, यानी कि वह व्यक्ति जो सर्जरी करता है उसे क्या बोलते हैं हम? सर्जन कहते हैं। अब देखो दोस्तों तीसरा पॉइंट है इसमें कॉस्मेटिक सर्जरी। कॉस्मेटिक सर्जरी क्या होती है? यानी कि शरीर के रंग रूप में सुधार करने के लिए जो सर्जरी की जाती है उसे क्या बोलते हैं हम? कॉस्मेटिक सर्जरी कहते हैं। या बोल सकते हैं कि जानवर को सुंदर दिखाने के लिए या जानवर के शरीर की बाहरी बनावट को अच्छा दिखाने के लिए सर्जरी करना क्या कहलाता है? कॉस्मेटिक सर्जरी कहलाता है। जैसे दोस्तों इसमें उदाहरण दे रखे हैं डॉकिंग। डॉकिंग क्या होता है? देखो ये रहा डॉकिंग। डॉकिंग का मतलब होता है कुत्ते की पूंछ काटना। और दूसरा उदाहरण है इसमें ईयर क्रॉपिंग। ईयर क्रॉपिंग का मतलब होता है कान कतरना, ठीक है ना, ईयर ट्रिमिंग। तो जो डॉकिंग करते हैं वो तो दोस्तों कुत्ते में करते हैं, और जो ईयर क्रॉपिंग करते हैं वो जनरली किस में करते हैं? सुअर में करते हैं। तो देखो अगला पॉइंट है क्लोज सर्जरी। क्लोज सर्जरी क्या होती है? त्वचा पर बिना चीरा लगाए सर्जरी करना क्या कहलाता है? क्लोज सर्जरी कहलाती है। यानी कि ऐसी सर्जरी जिसमें बिल्कुल भी चीड़ फाड़ नहीं करते हैं, जैसे डिसलोकेशन का उपचार करना। डिसलोकेशन क्या होता है दोस्तों? यानी कि जो हड्डी होती हैं, यानी कि जो हड्डियों की जो सतह होती है वो क्या है, विस्थापित हो जाती हैं, उसे क्या बोलते हैं हम? डिसलोकेशन बोलते हैं। अब जैसे बंद विधि से बधियाकरण करना, तो इनमें क्या होता है दोस्तों, चीड़ फाड़ नहीं होती है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम? क्लोज सर्जरी बोलते हैं। अगला पॉइंट है कंजर्वेटिव सर्जरी या रेस्टोरेटिव सर्जरी। तो शरीर के चोटग्रस्त भाग को शरीर से बिना अलग किए उनके कार्यों को सुधार कर सुचारू रूप से पुनः शुरू करना क्या कहलाता है? कंजर्वेटिव सर्जरी या रेस्टोरेटिव सर्जरी कहलाती है। अगला पॉइंट है दोस्तों इसमें असेप्टिक सर्जरी। अब असेप्टिक सर्जरी क्या होती है? यानी कि संक्रमण रहित, संक्रमण रहित सर्जरी। संक्रमण रहित सर्जरी क्या बोलते हैं हम? असेप्टिक सर्जरी बोलते हैं। यानी कि निसंक्रमित हाथों एवं निसंक्रमित उपकरणों के द्वारा सर्जरी करना क्या कहलाती है? असेप्टिक सर्जरी कहलाती है। अगला दोस्तों इसमें पॉइंट है एक्सटिर्पेटिव सर्जरी। एक्सटिर्पेटिव सर्जरी क्या होता है? देखो एक्सटिर्पेटिव सर्जरी क्या होता है, यानी कि शरीर के किसी, शरीर के किसी रोगग्रस्त अंग, शरीर के किसी रोगग्रस्त अंग या ऊतक को हटाना क्या कहलाता है? एक्सटिर्पेटिव सर्जरी कहलाता है। ठीक है दोस्तों, जैसे टेल एम्पुटेशन यानी कि पूंछ को काटना, हॉर्न एम्पुटेशन सींग को काटना, स्टेक्टोटोमी और वेसेक्टोमी। वेसेक्टोमी क्या होता है? जो वास डिफरेंस होती है उसको काट कर निकालना क्या कहलाता है? वेसेक्टोमी कहलाता है। स्टेक्टोमी क्या होता है? अंडाशय एवं गर्भाशय को बाहर निकालना स्टेक्टोमी कहलाता है। अगला है दोस्तों इलेक्टिव सर्जरी। इलेक्टिव सर्जरी क्या होता है? यानी कि ऐसी सर्जरी जो स्थगित की जा सके, पीछे टाली जा सके, जिसमें जीवन का कोई खतरा ना हो, यानी कि बिना जीवन को खतरे में डाले स्थगित की जा सके, उसे क्या बोलते हैं? इलेक्टिव सर्जरी कहते हैं। अगला पॉइंट है एक्सप्लोरेटरी सर्जरी। तो एक्सप्लोरेटरी सर्जरी क्या होती है? किसी बीमारी की जांच के लिए की जाने वाली सर्जरी को क्या बोलते हैं हम? एक्सप्लोरेटरी सर्जरी कहते हैं। यानी कि ऐसे बोल सकते हैं कि रोग रोग निदान के उद्देश्य के लिए की गई सर्जरी को क्या बोलते हैं हम? एक्सप्लोरेटरी सर्जरी कहते हैं। जैसे बायोप्सी हो जाएगा, बायोप्सी। अगला पॉइंट है दोस्तों इसमें इमरजेंसी सर्जरी। इमरजेंसी सर्जरी तो देखो इमरजेंसी सर्जरी क्या होता है? जीवन को खतरे से बाहर निकालने के लिए तुरंत सर्जरी करना। जीवन को खतरे से बाहर निकालने के लिए तुरंत सर्जरी करना क्या कहलाता है? इमरजेंसी सर्जरी कहलाता है। अगला पॉइंट है रिप्लेसमेंट सर्जरी। तो रिप्लेसमेंट सर्जरी क्या होता है? शरीर के किसी भी डिजीज पार्ट को सजीव या निर्जीव पदार्थ के द्वारा रिप्लेस करना, यानी कि जो डिजीज पार्ट होता है उसको क्या है? रिप्लेस करना एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है, जैसे जॉइंट रिप्लेसमेंट। अगला दोस्तों माइनर सर्जरी। माइनर सर्जरी क्या होती है? माइनर का मतलब होता है छोटी सर्जरी, ठीक है। तो ऐसी सर्जरी जो करने में आसान हो एवं जिसमें जीवन का कोई भी खतरा नहीं हो, जैसे जैसे अपना घाव का उपचार हो जाएगा, स्प्रेन हो जाएगी, स्ट्रेन हो जाएगी, ठीक है, ये सभी कैसी हैं? माइनर सर्जरी। उसके बाद है मेजर सर्जरी। मेजर का मतलब होता है बड़े ऑपरेशन, यानी कि ऐसी सर्जरी जो क्या करने में कठिन होती है और उसमें क्या जीवन को खतरा भी हो सकता है, यानी कि उसमें मौत भी हो सकती है, जैसे डीएच हो गया, यानी कि डायफ्राग्मेटिक हर्निया। अगला है दोस्तों क्रायो सर्जरी। क्रायो सर्जरी क्या होता है? तो ऐसी सर्जरी जिसमें असामान्य ऊतकों को नष्ट करने के लिए अत्यधिक ठंड, यानी कि बोल सकते हैं जिसमें एल एन टू काम ले सकते हैं और सूक्ष्म बर्फ का उपयोग किया जाता है, उसे क्या बोलते हैं हम? क्रायो सर्जरी बोलते हैं। अगला है दोस्तों इलेक्ट्रो सर्जरी। इलेक्ट्रो सर्जरी तो इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग करके हीट उत्पन्न करना एवं हीट से ऊतकों को नष्ट करना क्या कहलाता है? इलेक्ट्रो सर्जरी कहलाती है, ठीक है। उसके बाद है लेजर सर्जरी। तो लेजर सर्जरी क्या होती है? लेजर बीम, लेजर बीम के द्वारा ऊतकों को नष्ट करना क्या कहलाता है? लेजर सर्जरी कहलाता है, ठीक है ना। ये हो गई लेजर सर्जरी। उसके बाद है अल्ट्रासोनिक सर्जरी। तो अल्ट्रासोनिक सर्जरी क्या होती है? हाई फ्रीक्वेंसी वेव का उपयोग करके ऊतकों को नष्ट करना, यानी कि इसमें तरंग होती हैं, ठीक है, तरंगों के द्वारा ऊतकों को नष्ट करते हैं, जिसे बोलते हैं अल्ट्रासोनिक सर्जरी। उसके बाद है दोस्तों रेडिकल सर्जरी, यानी कि रेडिकल सर्जरी क्या होती है? ऐसी सर्जरी होती है जिसमें जो रोग का स्रोत होता है उसको पूर्णतः जड़ से हटा दिया जाता है, यानी कि बोल सकते हैं कि ऐसी सर्जरी जिसके द्वारा बीमारी के मूल कारक या स्रोत को पूर्णतः हटा दिया जाता है, जैसे कैंसर का ट्यूमर होता है उसको हटा देना क्या कहलाता है दोस्तों? रेडिकल सर्जरी कहलाती है। अभी देखो हम बात करेंगे कुछ परिभाषाओं की।
तो देखो स्ट्रेन क्या होता है, पहली परिभाषा स्ट्रेन। स्ट्रेन क्या होता है, यानी कि टेंडन में खिंचाव आना, टेंडन में खिंचाव आना या मांसपेशियों में खिंचाव आना क्या कहलाता है, स्ट्रेन कहलाता है, ठीक है। और स्प्रेन क्या होता है, स्प्रेन होता है लिगामेंट या जोड़ों में खिंचाव आना। उसके बाद है सेप्सिस। सेप्सिस क्या होता है, शरीर में संक्रमण का होना सेप्सिस कहलाता है। और इसके विपरीत है असेप्सिस। असेप्सिस क्या होता है, शरीर का पूर्णतः संक्रमण रहित होना या संक्रमण मुक्त अवस्था को क्या बोलते हैं हम, असेप्सिस बोलते हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों एंटीसेप्सिस। तो एंटीसेप्सिस क्या होता है, यानी कि रासायनिक पदार्थों का उपयोग करके, रासायनिक पदार्थों का उपयोग करके सजीव सतह, सजीव सतह जैसे कि अपनी स्किन हो जाएगी, ठीक है, म्यूकस मेम्ब्रेन हो जाएगी, तो संक्रमण रहित करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं हम, असेप्सिस बोलते हैं, एंटीसेप्सिस बोलते हैं। उसके बाद है दोस्तों एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक क्या होता है, यानी कि निर्जीव सतह जैसे कि अपनी सॉरी सजीव सतह जैसे त्वचा हो गई, श्लेष्मा झिल्ली को संक्रमण रहित करने वाले जो रसायन होते हैं, जो केमिकल होते हैं, उनको बोलते हैं हम एंटीसेप्टिक। अगला पॉइंट है देखो डिसइंफेक्शन। डिसइंफेक्शन क्या होता है, यानी कि निर्जीव सतह को संक्रमण रहित बनाने की प्रक्रिया, निर्जीव सतह को संक्रमण रहित बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, डिसइंफेक्शन कहलाती है। और डिसइंफेक्टेंट क्या होते हैं, निर्जीव सतह को संक्रमण रहित करने वाले जो केमिकल होते हैं, जो रसायन होते हैं, उनको क्या बोलते हैं हम, डिसइंफेक्शन बोलते हैं। अभी दोस्तों देखो, यानी कि डिसइंफेक्टेंट के द्वारा विषाणु एवं जीवाणु के स्पोर को नष्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है ना, ये पॉइंट ध्यान रखना है। डिसइंफेक्टेंट के द्वारा विषाणु एवं जीवाणु के स्पोर को नष्ट नहीं किया जा सकता। अगला पॉइंट है स्टरलाइजेशन। स्टरलाइजेशन क्या होता है, सूक्ष्म जीवों की सभी अवस्थाओं को नष्ट करना क्या कहलाता है, स्टरलाइजेशन कहलाता है। सूक्ष्म जीवों की अवस्था होती है जैसे कि उनकी स्पोर अवस्था होती है, वेजिटेटिव अवस्था होती है, तो उन सभी को नष्ट करना क्या कहलाता है, स्टरलाइजेशन कहलाता है। अब दोस्तों हम बात करेंगे स्टरलाइजेशन की विधियाँ, यानी कि निसंक्रमण की विधि कौन कौन सी हैं। तो देखो इसकी मेन चार विधियाँ। पहली विधि है दोस्तों भौतिक स्टरलाइजेशन। तो फिजिकल स्टरलाइजेशन क्या होता है, जो फिजिकल स्टरलाइजेशन होता है वो ताप के सिद्धांत पर कार्य करता है, हीट के सिद्धांत पर कार्य करता है। और इसमें दो प्रकार की हीट होती है, ठीक है, एक तो ड्राई हीट होती है और एक मोस्ट हीट होती है। ड्राई हीट में दोस्तों कौन सा उपकरण काम में लेते हैं हम, हॉट एयर ओवन काम में लेते हैं, जिसका जो टेम्परेचर होता है वो 160 डिग्री सेंटीग्रेड 60 मिनट के लिए होता है, ठीक है। दूसरा होता है ऑटोक्लेव, जिसका जो टेम्परेचर होता है वो 121 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, 15 एल बी एस दाब पर 15 मिनट के लिए, ठीक है ना। ऐसे ही दोस्तों इसमें रासायनिक निसंक्रमण है, तो केमिकल स्टरलाइजेशन या कोल्ड स्टरलाइजेशन, तो इसमें क्या काम में लेते हैं हम, 70% आइसोप्रोपाइल एल्कोहल काम में लेते हैं और 70% एथाइल एल्कोहल काम में लेते हैं। तो देखो कब, यानी कि रासायनिक जो निसंक्रमण का उपयोग हम कब करते हैं, यानी कि इंजेक्शन साइट तैयार करना, यानी कि जब हम पशु के इंजेक्शन लगाते हैं तो इंजेक्शन लगाने से पहले क्या है, जहां हम इंजेक्शन लगाते हैं उस साइट को स्टरलाइज करते हैं और सर्जरी की साइट को तैयार करना, और देखो स्कैल्पल, ब्लेड, निडल को स्टरलाइज करने के लिए काम लेते हैं। अगला है गैसीय स्टरलाइजेशन।
तो गैसीय स्टरलाइजेशन हम कौन सी गैस काम लेते हैं? एथाइलिन ऑक्साइड काम लेते हैं, एथाइलिन ऑक्साइड काम लेते हैं। जैसे एथाइलिन ऑक्साइड किसको स्टरलाइज करने के लिए काम लेते हैं? जैसे कैथेटर होते हैं, ग्लव्स होती हैं, स्टेथोस्कोप होता है और एंडोस्कोप को स्टरलाइज करने के लिए काम लेते हैं। अगला है दोस्तों विकिरण निसंक्रमण, यानी कि यूज रेडिएशन के द्वारा हम निसंक्रमित करना। तो इसमें देखो एक तो आयोनाइजिंग रेडिएशन होती है और एक नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन होती हैं। तो आयोनाइजिंग रेडिएशन में हम क्या लेते हैं? गामा रेज काम में लेते हैं। जो गामा रेज होती है वो क्या काम आती है? यानी कि जो तेज धार वाले उपकरण होते हैं ना, जैसे कि स्कैल्पल ब्लेड हो गया, निडल हो गई, उनको स्टरलाइज करने के लिए हम क्या काम में लेते हैं? गामा रेज काम लेते हैं। और नॉन आयोजिंग नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन में दोस्तों पराबैंगनी किरणें आती हैं। क्या आती हैं? पराबैंगनी किरणें आती हैं। यानी कि जो यूवी रेज होती हैं उनका जो उपयोग करते हैं हम कब करते हैं? उनका उपयोग करते हैं हम ऑपरेशन थिएटर को स्टरलाइज करने के लिए, ठीक है ना। तो ये अपने निसंक्रमण की विधि हो गई। अब देखो इसमें दे रखा है कि भौतिक भौतिक निसंक्रमण सबसे ज़्यादा भौतिक निसंक्रमण सबसे ज़्यादा काम में ली जाने वाली निसंक्रमण की विधि है, ठीक है, जो कि ताप के सिद्धांत पर कार्य करती है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि निसंक्रमण के लिए सबसे ज़्यादा हम कौन सी विधि काम में लेते हैं? भौतिक विधि काम में लेते हैं, जिससे मैं अपने हॉट एयर ओवन और ऑटोक्लेव आ जाते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों हम हॉट एयर ओवन और ऑटोक्लेव में अंतर। तो देखो क्या अंतर है। देखो ये रहा हॉट एयर ओवन। तो हॉट एयर ओवन होता है, जो सिद्धांत की बात करें तो ये ड्राई हीट यानी कि जो सूक्ष्म ताप होती है उसके सिद्धांत पर कार्य करता है। उसका तापमान और समय होता है 160 डिग्री सेंटीग्रेड एक घंटे के लिए, ठीक है। और इसके द्वारा स्टरलाइजेशन यानी कि निसंक्रमण कौन कौन से उपकरणों का किया जाता है, तो इसमें गिलास बाहर आ जाएंगे, जैसे गिलास स्लाइड आ जाएगा, टेस्ट ट्यूब आ जाएगा, ठीक है, परखनली, बीकर आ जाएगी, बोतल आ जाएंगी, गिलास सिरिंज आएंगी और ऑयल आ जाएगी, पैराफिन आ जाएंगी और पाउडर्स आ जाएंगे। इन सभी का जो स्टरलाइजेशन किया जाता है वो हॉट एयर ओवन के द्वारा किया जाता है। अब अगला है दोस्तों इसमें ऑटोक्लेव। अगला है इसमें ऑटोक्लेव। तो देखो ऑटोक्लेव का जो स्टरलाइजेशन किया जाता है यानी जो ऑटोक्लेव विधि है वो किसके सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये भाप यानी कि मोस्ट हीट यानी कि स्टीम अंडर प्रेशर के सिद्धांत पर कार्य करता है। और इसका तापमान एवं समय होता है वो कितना होता है, एक सौ इक्कीस डिग्री सेंटीग्रेड पंद्रह पौंड और पंद्रह मिनट के लिए, ठीक है। ये पौंड क्या है, दाब है। तो देखो जो ऑटोक्लेव होता है उसके द्वारा किसका स्टरलाइजेशन किया जाता है, यानी कि सर्जिकल इक्विपमेंट यानी कि जो सर्जिकल उपकरण होते हैं, जैसे कि अपनी सीजर यानी कैंची हो गई, फोरसेप हो गई, सर्जिकल पैक हो गया, एप्रन हो गई, गाउन हो गई और ड्रेप हो गई, सूचर मटेरियल हो गए, ठीक है ना, और कल्चर मीडिया हो गया, सॉल्यूशंस हो गए, ड्रेसिंग हो गई और कॉटन हो गई और आर्टिफिशियल वेजाइना, इन सभी का जो स्टरलाइजेशन किया जाता है वो दोस्तों किसके द्वारा किया जाता है, ऑटोक्लेव के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अभी बात करेंगे हम एंटीसेप्टिक एंड डिसइंफेक्टेंट में अंतर।
एंटीसेप्टिक एंड डिसइनफेक्टेंट में अंतर। तो देखो एंटीसेप्टिक क्या होते हैं, तो सजीव सतह, सजीव सतह जैसे अपनी त्वचा हो जाएगी, श्लेष्मा झिल्ली हो जाएगी, तो इनको सूक्ष्म जीवियों रहित बनाने वाले जो रसायन होते हैं वो क्या कहलाते हैं, एंटीसेप्टिक कहलाते हैं। और इनको करने की जो प्रक्रिया होती है एंटीसेप्टिक, वो क्या कहलाती है, एंटीसेप्सिस कहलाती है, ठीक है। तो देखो पहला है इसमें पोविडीन आयोडीन, यानी कि बीटाडीन। बीटाडीन में कौन सा साल्ट आता है, पोविडीन आयोडीन आता है। दूसरा है दोस्तों डिटॉल, डिटॉल में आता है क्लोरोक्सीनेलोल। और अगला है सेवलॉन, सेवलॉन में आता है क्लोरहेक्सीडाइन। उसके बाद है लाल दवा, जिसे हम क्या बोलते हैं, केएमएनओ फोर बोलते हैं। उसके बाद है ethyl alcohol, isopropyl alcohol, boric acid और हाइड्रोजन परऑक्साइड। ये सभी किसके उदाहरण है, एंटीसेप्टिक के उदाहरण है। अभी बात करेंगे हम डिसइनफेक्टेंट की। तो डिसइनफेक्टेंट क्या होते हैं, निर्जीव सतह जैसे कि फर्श हो गई, टेबल हो गई, कांच हो गए, ठीक है, उनको सूक्ष्म जीवियों रहित करने वाले जो रसायन होते हैं वो क्या कहलाते हैं, डिसइनफेक्टेंट कहलाते हैं। जैसे कि अपनी फिनॉल हो गया, फिनाइल हो जाएगी, फॉर्मेल्डिहाइड हो जाएगी, ग्लूटेरल्डिहाइड हो जाएगी, ठीक है ना, क्लोरीन गैस हो जाएगी, ब्लीचिंग पाउडर हो जाएगा, ठीक है ना, सनरेज हो जाएगी, हाइपोक्लोराइड हो जाएगी और यूवी रेज हो जाएगी। ये सभी क्या हो जाएंगे दोस्तों, डिसइनफेक्टेंट के उदाहरण हो जाएंगे। अब देखो कुछ टर्म है इसमें, उनकी बात करते हैं। यानी कि निसंक्रमण के लिए, निसंक्रमण के लिए उपयोग में लिए जाने वाले ज़्यादातर पदार्थों को हम एंटीसेप्टिक एवं डिसइनफेक्ट दोनों की तरह काम में ले सकते हैं। यानी कि कम सांद्रता में तो हम इनको एंटीसेप्टिक की तरह काम ले सकते हैं और अधिक सांद्रता में डिसइनफेक्टेंट की तरह काम ले सकते हैं। अब देखो कुछ पॉइंट हैं जैसे H C L, H two S O four एवं एच एन ओ थ्री, ये सभी क्या हैं, मजबूत अम्ल हैं। इनको हम ना तो एंटीसेप्टिक की तरह काम ले सकते हैं और ना ही डिसइनफेक्टेंट की तरह काम ले सकते हैं। अब देखो सभी एंटीसेप्टिक डिसइनफेक्टेंट की तरह कार्य करते हैं, जबकि सभी डिसइनफेक्टेंट एंटीसेप्टिक की तरह कार्य नहीं करते हैं। अगला पॉइंट है पराबैंगनीकरण, यानी कि जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं वो किस काम आती हैं, ऑपरेशन थिएटर को निसंक्रमित करने के लिए काम लिए जाते हैं। और कैसी होती है, नॉन आयोनाइजिंग होती हैं, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अगला है ब्लीचिंग पाउडर एवं क्लोरीन गैस पानी के शुद्धिकरण के काम में लेते हैं। अगला है दोस्तों सनरेज, सनरेज सनरेज होती है वो क्या काम आती है, सूर्य की किरणें, यानी कि जानवरों के जो आवास को निसंक्रमित करने के लिए काम में लेते हैं। अगला है एनिमल फार्म एवं बूचड़खाने को निसंक्रमित करने के लिए चार से या पाँच परसेंट फॉर्मेल्डिहाइड काम में लेते हैं। अब देखो यह तेज धार वाले उपकरणों को निसंक्रमित करने के लिए गामा रेज काम में लेते हैं, ठीक है। तो ये रेडिएशन स्टरलाइजेशन में हम पढ़ चुके हैं कि जो आयोनाइजिंग रेडिएशन होती हैं, आयोनाइजिंग रेज होती हैं, उसमें अपनी गामा रेज आ जाएगी, जो कि तेज धार वाले उपकरण जैसे कि अपना स्कैल्पल हो गया, ब्लेड हो गया, उनको स्टरलाइज करने के काम आती हैं। अगला है दोस्तों सूचर सामग्री, सूचर सामग्री को निसंक्रमित करने के लिए ऑटोक्लेव काम में लेते हैं, जबकि कैटगट को निसंक्रमित करने के लिए नब्बे से पचानवे परसेंट आइसोप्रोपाइल अल्कोहल काम में लेते हैं, ठीक है। ये हो गया अपने स्टरलाइजेशन विधि। अब बात करेंगे दोस्तों हम सर्जरी के उपकरणों की। तो देखो सर्जरी के उपकरणों में सर्जरी के उपकरण में पहला अपना रूमेनोटॉमी में प्रयुक्त उपकरण, रूमेनोटॉमी में प्रयुक्त उपकरण देखो कौन कौन से हैं। पहला है इसमें बेंगर्थ सेट, बेंगर्थ सेट और बलसेलम फोरसेप और फिक्सेशन फ्रेम, ये सभी किसमें काम आते हैं? रूमेनोटॉमी में काम आते हैं। रूमेनोटॉमी क्या होता है? रूमन को काटना, ठीक है, रूमन में चीरा लगाना, रूमन के अंदर जांच करना। अगला है बोर्डिजो कास्टेटर, एमास्कुलेटर और इलास्टेटर, ये सभी किसमें काम आते हैं? बधियाकरण में प्रयुक्त होने वाले उपकरण हैं। अब देखो सिंगरोधन में प्रयुक्त उपकरण कौन कौन से हैं? इलेक्ट्रिकल डीहॉर्नर, जिसका जो टेम्परेचर होता है वो एक हज़ार डिग्री फारेनहाइट होता है, वो दस सेकंड के लिए होता है। अगला है दोस्तों डीहॉर्निंग, एम्पुटेशन ऑफ हॉर्न में प्रयुक्त उपकरण कौन कौन से हैं? गिगली वायर, क्लीपर और सॉ, ठीक है। अगला है एब्सेस को खोलने के लिए प्रयुक्त उपकरण, एब्सेस को खोलने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? साइम्स नाइफ बोलते हैं, जैसे बिस्चुरी, बिस्चुरी, ठीक है ना। अगला है घाव की गहराई एवं दिशा का पता लगाने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? प्रोब। घाव की गहराई एवं दिशा का पता लगाने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? प्रोब। अगला है दोस्तों मृत ऊतकों एवं कोशिकाओं को हटाने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? क्यूरेट, क्यूरेट काम लेते हैं। आठवां पॉइंट है नुकीले दांतों, नुकीले दांतों वाला उपकरण जो सर्जरी के दौरान ऊतकों को पकड़ने के काम में लिया जाता है, क्या कहलाता है? एलिज टिश्यू फोर्सेप, ठीक है ना। अब देखो नौवां पॉइंट है अपना सर्जरी के दौरान, नौवां पॉइंट कौन सा है? सर्जरी के दौरान, सर्जरी के दौरान आंत के किनारों को पकड़ने के लिए काम में ली जाने वाला उपकरण है इंटेस्टाइनल क्लैंप, यानी कि सर्जरी के दौरान आंत के किनारों को पकड़ने के लिए काम में लिए जाने वाला जो उपकरण है वो कौन सा है? इंटेस्टाइनल क्लैंप। अगला दसवां पॉइंट है दोस्तों जानवरों के मुंह का परीक्षण करते समय मुंह को खुला रखने के लिए काम में जाने वाला उपकरण है माउथ गैंग। कौन सा उपकरण काम में लेते हैं? माउथ गैंग काम लेते हैं, यानी कि जब मुंह की जांच करते हैं तो मुंह खुला रहे इसके लिए माउथ गैंग को हम लगाते हैं। अब देखो सर्जरी की साइट को ढकने के लिए काम में लिए जाने वाला उपकरण कौन सा? सर्जिकल ड्रेप होती है, ठीक है। और सर्जिकल ड्रेप को स्थिर रखने के लिए जो प्रयुक्त उपकरण काम लेते हैं वो लेते हैं टोल क्लैंप। अब देखो सर्जरी के दौरान ऊतकों को काटने के लिए जो प्रयुक्त उपकरण है वो कौन सा? सीजर, कैंची काम लेते हैं। सर्जरी के स्थान पर रक्तस्राव को रोकने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन से हैं? आर्टरी फोर्सेप हो जाएगी, मॉस्किटो फोर्सेप हो जाएगी, ठीक है, जैसे क्या बोलते हैं हम कर्व्ड आर्टरी फोर्सेप भी बोलते हैं। अब देखो पंद्रहवां पॉइंट है कि आपरा को, आपरा के उपचार में गैस को बाहर निकालने के लिए कौन सा उपकरण काम लेते हैं? ट्रोकर कैनुला काम में लेते हैं। सोलहवां पॉइंट है ग्रसकाम रुकावट, यानी कि चौक को सही करने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है? थाइगेजन प्रोबेंग। और देखो अगला सत्रहवां पॉइंट है मूत्र की निकासी, गर्भाशय की सफाई एवं एम्ब्रायो कलेक्शन के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है दोस्तों? फोली कैथेटर काम में लेते हैं, ठीक है ना।
और अठारहवां पॉइंट है कि रूमिनल द्रव एवं गैस को शरीर से बाहर निकालने के लिए प्रयुक्त उपकरण है स्टोमक ट्यूब। तो देखो स्टोमक ट्यूब के बारे में कुछ पॉइंट हैं कि यानी कि जो सभी जानवर होते हैं ना, सामान्य जानवरों में जो स्टोमक ट्यूब डालते हैं हम क्या है, मुंह के रास्ते से डालते हैं। जबकि दोस्तों घोड़े में अलग सिस्टम होता है, घोड़े में से हम नाक के रास्ते से डालते हैं, ठीक है। और घोड़ा जो उल्टी करता है वो हमेशा नाक से ही करता है, क्योंकि उसका सॉफ्ट पैलेट होता है वो बड़ा होता है, ठीक है। और घोड़े में से क्या बोलते हैं हम, नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब कहते हैं, किसको, स्टोमक ट्यूब को। अब देखो उन्नीसवां पॉइंट है कि टेंडन को काटने के लिए प्रयुक्त उपकरण कौन सा है, टीनोटोम। और डेंस टिश्यू यानी जो कठोर ऊतक होते हैं उनको काटने के लिए हम मायो सीजर्स काम में लेते हैं। अब देखो हड्डियों की सर्जरी में प्रयुक्त होने वाले उपकरण जैसे बोन चीजल हो गया, ऑस्टियोटोम हो गई, ट्रेफाइन हो गया। ट्रेफाइन क्या होता है, यानी कि ऐसा उपकरण होता है जो हड्डी के किसी हिस्से को गोलाकार आकृति में काट कर बाहर निकालने के लिए काम लिया जाता है। उसके बाद है दोस्तों बायर सो या गिगली वायर, गिगली वायर, ठीक है ना। उसके बाद है प्लास्टर सीयर। प्लास्टर सीयर क्या होता है, जो प्लास्टर ऑफ पेरिस को काटने के काम में लिया जाता है। उसके बाद है बोन रोंगर्स। बोन रोंगर्स क्या होता है, हड्डी के छोटे हिस्से को काट कर अलग करने के लिए काम लेते हैं बोन रोंगर्स, ठीक है ना। उसके बाद है खुर की कोमलता एवं जानवर में लंगड़ापन का पता लगाने के लिए प्रयुक्त उपकरण है हुप टेस्टर। और खुर को काटने के लिए, खुर को काटने के बाद उनको नियमित बनाने के लिए हम हुप रास पर काम में लेते हैं। क्या काम में लेते हैं, हुप रास पर काम में लेते हैं, जो कि उनको घिसने के काम आता है, ठीक है दोस्तों। ये अपने कुछ उपकरण हो गए। अभी बात करेंगे हम types of surgical needle. Types of surgical needle यानी कि जो सर्जरी में काम में आने वाली निडल। तो ये दो प्रकार की होती है। एक तो होती है ट्रूमेटिक निडल, जिसे हम क्या बोलते हैं, कटिंग निडल बोलते हैं। यह क्या काम आती है, त्वचा एवं रेशेदार ऊतकों में टाँके लगाने के काम आती है। यानी कि बोल सकते हैं कि जो भारी अंग होते हैं ना, बाहर शरीर के बाहर काम में लेते हैं, किसको, ट्रूमेटिक को। एक होती है एट्रूमेटिक निडल, जिसे क्या बोलते हैं, नॉन कटिंग निडल। तो इसको हम शरीर के आंतरिक अंगों में काम लेते हैं, यानी कि जैसे मुलायम ऊतक हो गए, आंतरिक अंग हो गए, रक्तवाहिनी हो गई, तंत्रिका एवं मांसपेशियों में टाँके लगाने के लिए काम में लेते हैं, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गई अपनी निडल्स। अब देखो अभी हम बात करने वाले हैं सर्जरी की गांठ है, ठीक है ना, सर्जरी की गांठ, Surgical Knot. तो पहली है इसमें सिंपल नोट। सिंपल नोट क्या होती है, जिसे हम साधारण गांठ बोलते हैं। तो दोस्तों ये एक अपूर्ण गांठ होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, हाफ हिच बोलते हैं, हाफ हिच बोलते हैं। उसके बाद है स्क्वायर नोट। स्क्वायर नोट क्या होती है, साधारण गांठ के ऊपर दूसरी साधारण गांठ विपरीत दिशा में लगाना क्या कहलाता है, स्क्वायर नोट कहलाती है, इसे हम रीप नोट भी कहते हैं। उसके बाद है ग्रैनी नोट। ग्रैनी नोट क्या होता है, यानी कि साधारण गांठ के ऊपर दूसरी साधारण गांठ समान दिशा में लगाना क्या कहलाती है, ग्रैनी नोट कहलाती है। उसके बाद है सर्जन नोट। सर्जन नोट क्या होती है, प्रथम गांठ में दो घुमाव के पश्चात दूसरी साधारण गांठ लगाना, ठीक है ना। उसके बाद है double surgeon knot. Double surgeon knot क्या हुआ दोस्तों, इसमें पहले तो हम दो सर्जन गांठ लगाएंगे, उसके बाद एक स्क्वायर नोट लगाएंगे, ठीक है, तब बन जाएगी अपनी डबल सर्जन नोट। इसे क्या बोलते हैं हम, डबल रीप नोट या ट्रिपल नोट भी कहते हैं। अब देखो अब बात करेंगे हम सूचर सामग्री की। सूचर सामग्री, तो देखो सूचर सामग्री पहला है इसमें एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल, दूसरा है नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल। तो देखो दोस्तों एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल का मतलब होता है यानी कि ऐसे टाँके जिनको लगाने के बाद शरीर में स्वतः ही अवशोषित हो जाते हैं, यानी कि घाव के सही होने के पश्चात स्वतः ही अवशोषित हो जाते हैं और इन्हें सामान्यतः हम आंतरिक अंगों को सूचर करने के काम में लेते हैं। ठीक है, वो हो जाएंगे अपने एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल। उसके बाद है नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल, यानी कि ऐसे सूचर मटेरियल होते हैं ये जो घाव के सही होने के पश्चात स्वतः अवशोषित नहीं होते हैं, इनको क्या काटना पड़ता है, हटाना पड़ता है और इन्हें हम सामान्यतः भारी सतह पर काम में लेते हैं। ठीक है, तो देखो एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल का उदाहरण अपने कैटगट हो जाएगा, ठीक है, कंगारू टेंडन हो जाएगा, कार्गाइल मेम्ब्रेन हो जाएगा, कोलेजन हो जाएगा और फेशियल आटा। ये तो दोस्तों सभी कैसे हैं, प्राकृतिक हैं, यानी जीवों से प्राप्त होते हैं। अगले जो उदाहरण है ये पॉलीग्लाइकोलिक एसिड, पॉलीग्लैक्टिन नौ सौ दस, पॉलीडाई ऑक्सीजन, ये कैसे हैं, सिंथेटिक हैं, संश्लेषित हैं, यानी कि मानव द्वारा निर्मित हैं ये। ठीक है दोस्तों, अभी बात करने वाले हैं किसकी हम, नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल के उदाहरण। तो देखो नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल के उदाहरण इसमें देखो, पहला है इसमें सिल्क, पहला है इसमें सिल्क, सिल्क है, कॉटन है, लाइनन है, अम्बिलिकल टेप है, हॉर्स हेयर है और स्टेनलेस स्टील वायर, ये सभी कैसे हैं, नेचुरल हैं। ठीक है ना, नेचुरल हैं। और उसके बाद है दोस्तों सिंथेटिक। अब देखो सिंथेटिक देखते हैं, सिंथेटिक कौन कौन से हैं। सिंथेटिक में आ जाएंगे अपने नाइलॉन आ जाएगा, बीटापिल आ जाएगा, पॉलीस्टर आ जाएगा, पॉलीप्रोपाइलिन आ जाएगा, ठीक है, पॉलीइथाइलिन आ जाएगा। ये सभी कैसे हैं, सिंथेटिक हैं। अब बात करेंगे हम एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल की। एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल की बात करेंगे तो देखो एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल में पहला अपना कैटगट, ये दोस्तों काफ़ी मोस्ट है। तो कैटगट के बारे में बात करते हैं तो ये जानवरों में सबसे ज़्यादा जानवरों में सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाने वाला एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है कैटगट। और ये कहाँ से प्राप्त होता है, ये भेड़ की आंत की सबमुकोजा परत से प्राप्त होता है, यानी कि भेड़ की जो छोटी आंत होती है उसकी सबमुकोजा लेयर से प्राप्त होता है और गाय की छोटी आंत की सिरोसा परत से प्राप्त होता है। ठीक है, हम बात कर रहे हैं कैटगट की। अभी बात करेंगे हम दोस्तों कंगारू टेंडन की। तो देखो कंगारू टेंडन होता है जो कंगारू की पूंछ के टेंडन से प्राप्त होता है। कंगारू टेंडन होता है वो कंगारू की पूंछ के टेंडन से प्राप्त होता है और ये सबसे मजबूत एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है। ये सबसे मजबूत एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है। कहाँ काम लेते हैं इसको, जॉइंट कैप्सूल एवं हर्निया की ओपनिंग को सूचर करने के काम में लिया जाता है। किसको, कंगारू टेंडन को। उसके बाद है कार्गाइल मेम्ब्रेन। कार्गाइल मेम्ब्रेन होती है बोवाइन की सीकम से प्राप्त होती है। उसके बाद है कोलेजन, ये बोवाइन के फ्लेक्सर टेंडन से प्राप्त होती है और इसको हम आँख की सर्जरी के काम में लेते हैं। उसके बाद है दोस्तों फेशियल आटा, ये बोवाइन की फेशियल आटा से प्राप्त होता है। ठीक है, अभी बात करेंगे हम पॉलीग्लाइकोलिक एसिड की। तो देखो पॉलीग्लाइकोलिक एसिड इसे हम डेक्सोन भी बोलते हैं। यह ग्लाइकोलिक एसिड का बहुलक होता है। उसके बाद करेंगे पॉलीग्लैक्टिन नौ सौ दस यानी कि बैक्रिल, तो ये ग्लाइकोलिक एसिड एवं लैक्टिक एसिड का बहुलक होता है, यानी कि इसमें ग्लाइकोलिक ग्लाइकोलिक एसिड होता है वो नौ नौ होता है और लैक्टिक एसिड एक अनुपात में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद है पॉलीडाइऑक्सिनेन, जो पॉलीडाइऑक्सिनेन होता है ये पैराडाइऑक्सिनेन का बहुलक होता है। बात करने वाले हैं हम किसके, कैटगट के प्रकारों की। तो देखो जो कैटगट के प्रकार है वो कौन कौन से हैं, किसके आधार पर, तो एक होता है टाइप ए। टाइप ए को बोलते हैं हम प्लेन कैटगट, यानी कि जिसका अवशोषण का समय होता है वो दस दिन का होता है, यानी कि दस दिन के अंदर ये अवशोषित हो जाता है शरीर के अंदर। तो दोस्तों अवशोषित का मतलब यही है कि हम पढ़ रहे हैं अवशोषित होने वाले सूचर मटेरियल। उसके बाद है टाइप बी कैटगट, जिसे हम बोलते हैं माइल्ड क्रोमिक, ये पंद्रह दिन में अवशोषित हो जाता है। उसके बाद है टाइप सी मीडियम क्रोमिक, ये बीस दिन में अवशोषित होता है और सबसे ज़्यादा काम में यही लिया जाता है। उसके बाद है टाइप डी, जिसे बोलते हैं हम एक्स्ट्रा क्रोमिक, ये चालीस दिन में अवशोषित हो जाता है, ठीक है। अब देखो अभी बात करने वाले हैं तो कैटगट के अवशोषण के समय को बढ़ाने के लिए, कैटगट के अवशोषण के समय को बढ़ाने के लिए हम प्लेन कैटगट को क्या करते हैं, क्रोमिक एसिड से उपचारित करते हैं, क्रोमिक एसिड से उपचारित करते हैं। तो प्लेन कैटगट को क्रोमिक एसिड से उपचारित करने के क्या फायदे होते हैं, यानी कि एक तो इसका अवशोषण का समय बढ़ जाता है और एक इसकी तन्यता बढ़ जाती है और टिश्यू रिएक्शन कम हो जाती है, यानी कि ऊतकों से जो क्रिया होती है वो कम हो जाती है। उसके बाद है तीसरा, क्रोमिक एसिड से उपचारित कैटगट को क्या बोलते हैं हम, क्रोमिक कैटगट कहते हैं। और देखो सबसे ज़्यादा काम में ली जाने वाली कैटगट कौन सी है, मीडियम क्रोमिक टाइप सी होती है, ठीक है, जिसका अवशोषण का समय बीस दिन का होता है। अब बात करेंगे आकार के आधार पर, आकार के आधार पर कैटगट के प्रकार। तो छोटे जानवरों में, छोटे जानवरों में साइज नंबर एक और दो किस काम में लेते हैं, मांसपेशी एवं फेसिया को सूचर करने के लिए काम लेते हैं। अब हम बात करें बड़े जानवरों की, तो देखो बड़े जानवरों में जो साइज नंबर एक और दो होता है वो तो रक्तवाहिनियों को बांधने के काम आता है, और जो साइज नंबर तीन होता है वो मांसपेशी एवं फेसिया को सूचर करने के काम आता है, और साइज नंबर पाँच होता है वो रूमन और गर्भाशय को सूचर करने के काम में आता है, ठीक है दोस्तों। ये तो अपने हो गए एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल। अब बात करेंगे हम नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल की। तो देखो नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल में पहला अपना सिल्क यानी धागा, यह मुख्यतः काम में लिए जाने वाला नॉन एब्जॉर्बेबल सूचर मटेरियल है, और कहाँ से प्राप्त होता है, ये रेशम के कोकुन से प्राप्त होता है, ठीक है। सिल्क यानी कि सबसे ज़्यादा काम में कौन लिया जाता है, सिल्क ही काम में लिया जाता है। अब देखो कॉटन, ये सबसे सस्ती सूचर सामग्री होती है, यानी कि बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाती है। उसके बाद है लाइनिन। लाइनिन क्या होती है, यानी कि अच्छी गुणवत्ता की कपास से प्राप्त होता है, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों अम्बिलिकल टेप। अम्बिलिकल टेप होती है ये नवजात में गर्भनाल को बांधने के काम में ली जाती है, ठीक है ना, नवजात में गर्भनाल को बांधने के काम ली जाती है। उसके बाद है स्टेनलेस स्टील वायर, ये सबसे मजबूत सूचर सामग्री होती है, यानी जो स्टेनलेस स्टील वायर होती है ये सबसे मजबूत सूचर सामग्री होती है जो लिगामेंट, टेंडन एवं हड्डी को सूचर करने के काम ली जाती है। उसके बाद है नाइलॉन। नाइलॉन होती है वो हेक्सामेथाइलिन डाइएमीन एवं एडिपिक एसिड का बहुलक होता है। अब देखो इसमें पॉइंट है यानी कि सूचर लगाने के तरीके, सूचर पैटर्न है।
तो पहला है इसमें पर्स स्ट्रिंग सूचर। पहला कौन सा है? Purse string suture. तो क्या होता है, शरीर के प्राकृतिक छिद्रों को सकरा करने के लिए काम में लेते हैं। जैसे हम मान के चलो रेक्टल प्रोलैप्स के उपचार में एनस के छिद्र को सकरा करने के लिए काम में लेते हैं। उसके बाद है वेजाइनल प्रोलैप्स के उपचार में काम लिए जाने वाले सूचर पैटर्न, यानी कि जो वेजाइनल प्रोलैप्स होता है ना, प्रोलैप्स का मतलब यही होता है कि शरीर के जो अंग होते हैं उनका बाहर आना। तो जैसे कि सोलेक सूचर पैटर्न, उसके बाद आ जाएगा कोनेर सूचर पैटर्न, ठीक है ना। उसके बाद आ जाएगा फ्लेसा suture pattern, Kuhl suture pattern और रोप ट्रस सूचर पैटर्न। ये किसमें काम लिए जाते हैं? वेजाइनल प्रोलैप्स के उपचार में, ठीक है दोस्तों। उसके बाद है सिमिडेंस सूचर, उसके बाद है सिमिडेंस सूचर। तो देखो सिमिडेंस सूचर को कहाँ काम में लेते हैं हम, यानी कि जो आंतों के अंतिम सिरे होते हैं ना, आंतों में लगाए जाने वाला जो कंटिन्यूस सूचर होता है उसको क्या बोलते हैं हम? सिमिडेंस सूचर बोलते हैं। उसके बाद है Parker Kerr suture, Parker Kerr और गे, गेम्बी सूचर, इनको कहाँ काम में लेते हैं हम? आंतों के अंतिम सिरों को जोड़ने के लिए, यानी कि इंटेस्टाइनल एनास्टोमोसिस में काम में लेते हैं। किनको? पार्कर कैरर और गेम्बी सूचर को। उसके बाद है Bonnell Meyer suture. Bonnell Meyer suture कहाँ काम आता है? टेंडन को सूचर करने के लिए काम में आता है। उसके बाद है पिन सूचर। पिन सूचर क्या होता है? शरीर के गतिशील अंगों जैसे आईलिड होती है उसको सूचर करने के लिए काम लेते हैं। उसके बाद दोस्तों ओवरलैपिंग सूचर यानी कि यू शेप, तो हर्निया के उपचार में हर्नियल रिंग को सूचर करने के लिए हम काम में लेते हैं। उसके बाद है इंटरलॉकिंग सूचर या जिसे हम लॉक स्टिच बोलते हैं, ये कहाँ काम आता है? ये डी एच, डी एच के उपचार में काम में लेते हैं, यानी कि डायफ्रामेटिक हर्निया के उपचार में इसको काम लेते हैं। उसके बाद है दोस्तों हॉरिजॉन्टल मैट्रेस सूचर, ये हम कहाँ काम लेते हैं? टेल एम्पुटेशन यानी पूंछ कट जाती है उस समय काम लेते हैं। उसके बाद है वर्टिकल मैट्रेस सूचर, इनको हम टीट फिस्टुला के उपचार में काम लेते हैं, यानी कि जब थन होते हैं उनमें सूचर लगाते हैं तब काम लेते हैं। अब दोस्तों अपना टॉपिक है अपना एनेस्थीसिया यानी कि निश्चेतक। तो देखो निश्चेतक क्या होता है, तो निश्चेतक के कार्य की बात करें तो निश्चेतक क्या काम करता है। पहले तो हम निश्चेतक की परिभाषा की बात कर लेते हैं, निश्चेतक क्या होता है। तो दोस्तों यानी कि किसी औषधि के माध्यम से, किसी औषधि के माध्यम से शरीर के अंगों, शरीर के किसी स्थान विशेष या संपूर्ण शरीर की संवेदनाओं को लुप्त करना क्या कहलाता है? एनेस्थीसिया कहलाता है। एनेस्थीसिया का कार्य क्या है? एक तो अनकॉन्शियस यानी कि चेतना का हरण करता है, दूसरा एनाल्जेसिक यानी दर्द का निवारण करता है, उसका बाद है पेशीय शीतलन यानी मसल रिलैक्सेंट करता है, यानी कि जब हम एनेस्थीसिया देंगे ना तो ये तीन कार्य वो करेगा, ठीक है। उसके बाद है कुछ टर्मिनोलॉजी। तो देखो एनेस्थेटिक क्या होता है, यानी कि शरीर को संवेदनशून्य करने वाले जो रसायन होते हैं ना उनको बोलते हैं हम एनेस्थेटिक। और एनेस्थीसिया वो अवस्था होती है शरीर के संवेदनशून्य होने की अवस्था को बोलते हैं हम एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया। और एनेस्थेटिक कैसे बोलते हैं? जो जिन, जिनसे, जिनसे संवेदन शून्य होते हैं, उस जो रसायन होते हैं उनको एनेस्थेटिक बोलते हैं। अब देखो एनाल्जेसिक क्या होता है? एनाल्जेसिक होता है दर्द निवारण करने वाली औषधियाँ, प्रभाव एनाल्जेसिक, ठीक है। अब सेडेटिव क्या होता है? सेडेटिव बिना नींद लाए, बिना नींद लाए जानवर की उत्तेजना को शांत करने वाली औषधियाँ होती हैं, वो क्या कहलाती हैं? सेडेटिव कहलाती हैं, ठीक है। बिना नींद लाए जानवर की उत्तेजना को शांत करने वाली औषधि क्या कहलाती हैं? सेडेटिव कहलाती हैं, और जो अवस्था होती है उसको सेडेशन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद है हिप्नोटिक। हिप्नोटिक क्या होता है? सामान्य निद्रा या अर्ध निद्रा दिलाने वाली औषधि क्या कहलाती है? हिप्नोटिक औषधि कहलाती है, और जो उनकी अवस्था होती है उसको बोलते हैं हिप्नोसिस। उसके बाद है नारकोटिक। नारकोटिक क्या बोलते हैं? चिर निद्रा दिलाने वाली औषधि, यानी कि गहरी औषधि दिलाने, गहरी नींद दिलाने वाली औषधि होती है, उनको बोलते हैं हम नार्कोसिस। उसके बाद है दोस्तों यूथेनेसिया। यूथेनेसिया होता है दर्द रहित मौत, त्वरित दर्द रहित मौत। उसके बाद है जनरल एनेस्थीसिया, तो सीएनएस को डिप्रेस करके पूरे शरीर को संवेदनशील करने वाले रसायन होते हैं, उनको क्या बोलते हैं हम? जनरल एनेस्थीसिया बोलते हैं, ठीक है ना। अगला है लोकल एनेस्थीसिया। अगला है दोस्तों लोकल एनेस्थीसिया। तो लोकल एनेस्थीसिया क्या होता है? शरीर के एक निश्चित भाग को संवेदनशील करने वाले रसायन होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? लोकल एनेस्थीसिया कहलाते हैं। उसके बाद है बेसल एनेस्थीसिया। बेसल का मतलब होता है आधारीय, ठीक है। तो ये प्री एनेस्थेटिक एजेंट द्वारा सीएनएस डिप्रेशन की स्थिति होती है। यह सामान्य निश्चेतक के लिए किसका काम करती है? आधार का कार्य करती है। उसके बाद है बैलेंस एनेस्थीसिया यानी मिक्सड एनेस्थीसिया। तो शरीर में चेतना हरण यानी ठीक है दर्द निवारण और पेशीय शिथिलन के लिए दो या दो से अधिक औषधियों को मिलाकर देते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम? बैलेंस देते हैं, मिक्स देते हैं, ठीक है। उसके बाद है लोकल एनेस्थीसिया। लोकल एनेस्थीसिया क्या होता है? तो लोकल एनेस्थीसिया बात करते हैं हम स्थानीय निश्चेतक की, तो उसके देखो कार्य करने का तरीका, कार्य तो कैसे करता है ये, यानी तंत्रिका में सोडियम चैनल को क्या है ब्लॉक करता है, ठीक है। जैसे कुछ उदाहरण हो जाएंगे, लिग्नोकेन, प्रोकेन, कोकेन, टेट्राकेन, ठीक है, प्रीलोकेन, मेपिवाकेन और बुपिवाकेन। अब देखो इसमें पॉइंट है कुछ सबसे ज़्यादा काम में आने वाला लोकल एनेस्थीसिया कौन सा है? लिग्नोकेन एचसीएल, ठीक है। तो इन्फिल्ट्रेशन यानी कि इंजेक्शन के द्वारा दो परसेंट लिग्नोकेन एचसीएल काम लेते हैं। स्प्रे के द्वारा त्वचा पर छिड़काव करते हैं टॉपिकली चार परसेंट लिग्नोकेन एचसीएल, ठीक है। उसके बाद है सबसे शक्तिशाली स्ट्रॉन्गेस्ट एनेस्थीसिया, तो वो कौन सा है? बुपिवाकेन एचसीएल है, बुपिवाकेन एचसीएल है। उसके बाद है प्राकृतिक स्थानीय निश्चेतक हो जाएगा दोस्तों, जो किससे प्राप्त होता है? एरिथ्रोक्सिलम कोका से प्राप्त होता है। उसके बाद है स्थानीय निश्चेतक के देने के तरीके कौन कौन से? देखो एक तो है एपिडुरल, एक पैरावर्टिब्रल। तो एपिडुरल क्या होता है? ये सामान्यतः टेल एम्पुटेशन करते समय हम काम लेते हैं, ठीक है, पूंछ काट देना तब काम लेते हैं। उसके बाद है पैरावर्टिब्रल एनेस्थीसिया, तो इसे रूमेनोटॉमी और सिजेरियन सेक्शन में काम लेते हैं। उसके बाद है नर्व ब्लॉक एनेस्थीसिया, तो स्थानीय निश्चेतक का उपयोग करके तंत्रिका को हम इसमें ब्लॉक करते हैं। कब करते हैं? जैसे हॉर्न एम्पुटेशन करते हैं तो हम कॉर्नुअल नर्व ब्लॉक करते हैं, जिसमें दो परसेंट लिग्नोकेन एचसीएल काम लेते हैं। उसके बाद है रीजनल एनेस्थीसिया। रीजनल एनेस्थीसिया क्या होता है?
कि स्थानीय निश्चेतक का उपयोग करके शरीर के एक बड़े भाग जैसे कि अग्रपाद पश्चपाद को संवेदन शून्य करना, यानी कि इसमें क्या है दोस्तों, एक एक भाग लिया जाता है, यानी कि रीजनल का मतलब होता है क्षेत्रीय, एक क्षेत्र लिया जाता है, जैसे पैर हो गया, हाथ हो गया, ठीक है। अब है स्प्रे के द्वारा त्वचा पर छिड़काव, टॉपिकली। तो देखो टॉपिकली का मतलब क्या होता है, देखिए देखिए इसमें स्प्रे के द्वारा, इसमें लोकल इनफिल्ट्रेशन, तो इसमें क्या करते हैं, रिंग ब्लॉक एनेस्थीसिया, यानी कि थनों की सर्जरी करते समय काम लेते हैं, ठीक है। एक होता है डायमंड ब्लॉक, तो जिसमें लिम्फ नोड बायोप्सी यानी ट्यूमर को हटाने के लिए काम लेते हैं। उसके बाद है इन्वर्टेड एल ब्लॉक या उल्टा एल ब्लॉक या उल्टा सेवन अक्षर आता है ना, वो ब्लॉक करते हैं, या टी ब्लॉक, तो ये काम में लेते हैं हम रूमिनोटॉमी करते समय काम लेते हैं इनको। तो इन तीनों में हम इन तीनों को फील्ड ब्लॉक एनेस्थीसिया भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखो कुछ महत्वपूर्ण पार्ट है कि एपिडूरल एनेस्थीसिया क्या होता है। एपिडूरल यानी कि इंजेक्शन खा देते हैं एपिडूरल में, एपिडूरल स्पेस में देते हैं। तो गाय भैंस ऊँट में कहाँ कहाँ देते हैं, सैक्रम एवं फर्स्ट कॉक्सीजल कशेरुकाओं के मध्य देते हैं, यानी बोल सकते हैं कि सैक्रोकॉक्सीजल स्पेस में देते हैं। अब घोड़े की बात करते हैं तो देखो घोड़े में फर्स्ट एवं सेकंड कॉक्सीजल कशेरुका को मध्य देते हैं, यानी कि बोल सकते हैं फर्स्ट इंटर कॉक्सीजल स्पेस में देते हैं। क्या देते हैं, एपिडूरल एनेस्थीसिया। इंजेक्शन में क्या काम लेते हैं, दो परसेंट लिग्नोकेन एचसीएल काम लेते हैं। अब देखो कब उपयोग में लेते हैं, कब उपयोग में लेते हैं, टेल एम्पुटेशन में, वेजाइनल प्रोलैप्स में, एट्रेसिया एनाई। एट्रेसिया एनाई क्या होता है, यानी कि जन्मजात गुदा का द्वार बंद होना, यानी कि जो बच्चा जन्म लेता है तो उसमें गुदा का द्वार होता है वो बंद आता है। उसके बाद है पैरावर्टिब्रल एनेस्थीसिया, तो यह गाय में खा देते हैं, यानी कि लास्ट थोरेक और फर्स्ट लंबर के बीच में, या फिर एल वन एल टू के बीच में, या एल टू एल थ्री के बीच में देते हैं, तो वर्टिकल वर्टिब्रल स्पेस में देते हैं, ठीक है। इसमें टी तेरह एल वन एवं L two spinal nerve block होती हैं। कब उपयोग करते हैं इसको, रूमिनोटोमी में काम लेते हैं, सिजेरियन सेक्शन में काम लेते हैं, ठीक है। सिजेरियन सेक्शन क्या होता है, भ्रूण में सिजेरियन सेक्शन का मतलब होता है गर्भाशय में चीरा निकाल चीरा लगाकर भ्रूण को बाहर निकालना। अब बात करेंगे दोस्तों हम सामान्य निश्चेतक का वर्गीकरण, यानी कि जनरल एनेस्थीसिया का वर्गीकरण। तो देखो जनरल एनेस्थीसिया होता है वो दो प्रकार का होता है, एक तो इनहेलेंट एनेस्थीसिया और एक होता है इंजेक्टेबल एनेस्थीसिया। इनहेलेंट का मतलब होता है सूंघने वाले निश्चेतक। तो सूंघने वाले अपने दो प्रकार के होते हैं, एक तो गैसीय और एक गैसीय और एक बाष्पशील तरल। गैसीय में आ जाएंगे अपने नाइट्रस ऑक्साइड जीरो आ जाएगा और साइक्लोप्रोपेन आ जाएगा। बाष्पशील तरल में आ जाएंगे हेलोथेन, आइसोफ्लूरेन, ईथर, क्लोरोफॉर्म और मेथॉक्सीफ्लूरेन। उसके बाद है दोस्तों इंजेक् इंजेक्शन के द्वारा दिए जाने वाले निश्चेतक, जिसमें बार्बिट्यूरेट में आ जाएंगे थियोपेंटन और पेंटो बार्बिटोन। उसके बाद डिसोसिएटिव में आ जाएंगे कीटामाइन, टिलेटेमाइन और फेंसाइक्लिडाइन, ठीक है ना। उसके बाद है नॉन बार्बिट्यूरेट या नॉन डिसोसिएटिव, तो इसमें अपने क्लोरल हाइड्रेट आ जाएगा, डाइजेपाम आ जाएगा, मॉर्फिन आ जाएगी, प्रोपोफोल आ जाएगा और सेफन आ जाएगा, ठीक है। ये तो अपने जनरल एनेस्थीसिया का वर्गीकरण हो गया। उसके बाद बात करेंगे हम किसकी, यानी कि सिस्ट, सिस्ट, हेमेटोमा और ट्यूमर में क्या अंतर होता है।
तो देखो एब्सेस क्या होती है, यानी कि शरीर के अंदर बंद हुआ जिसमें मवाद पाई जाती है वो क्या कहलाती है, एब्सेस कहलाती है, ठीक है। इसका मुख्य मुख्य अवयव मवाद होता है। तो बंद गुहा में मवाद इकट्ठा होना, और ये कैसी होती है, दर्द युक्त होती है, इसमें दर्द होता है। छूकर महसूस करने पर कैसी कैसी महसूस होती है, सॉफ्ट होती है और फ्लुक्चिंग होती है और पॉइंटेड होती है। उसके बाद सिस्ट की बात करें, सिस्ट क्या होती है, शरीर के अंदर बंद गुहा में तरल पदार्थ या अर्ध ठोस पदार्थ का इकट्ठा होना क्या कहलाती है, सिस्ट कहलाती है। और सिस्ट में देखो तरल पदार्थ भरा होता है, अर्ध ठोस होता है, ठीक है, और ये दर्द रहित होती है, इसमें दर्द नहीं होता है। और ये कैसी महसूस होती है, सॉफ्ट या फ्लुक्चिंग या नॉन पॉइंटेड होती है। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों हेमेटोमा की। तो हेमेटोमा यानी कि त्वचा के नीचे असामान्य गुहा में रक्त या फाइब्रिन का क्लॉट जम जाता है, उसे बोलते हैं हम हेमेटोमा। तो देखो रक्त का थक्का या फाइब्रिन क्लॉट इसका मुख्य अवयव होता है और इसमें क्या हल्का हल्का दर्द होता है और जब महसूस करते हैं तो कैसी आवाज़ आती है, चरचराहट की आवाज़ आती है। उसके बाद बात करते हैं ट्यूमर की दोस्तों। तो ट्यूमर क्या होता है, शरीर में कठोर गांठ का बनना या अनियंत्रित कोश का विभाजन होना क्या कहलाता है, ट्यूमर कहलाता है। ट्यूमर का जो मुख्य अवयव होता है वो रक्त होता है, ब्लड होता है। और ट्यूमर कैसा होता है, दर्द रहित होता है, यानी कि देखने पर, छूकर महसूस करने पर कठोर गांठ महसूस होती है, ठीक है। और अभी बात करने वाले हैं एब्सेस के ट्रीटमेंट की, उपचार की। तो देखो एब्सेस का उपचार क्या है, यानी कि उपचार करने के लिए क्या करते हैं हम, एब्सेस को पहले तो पकाना जरूरी है। पकाने के लिए क्या काम क्या करेंगे हम, गर्म पानी से सफाई करेंगे या आयोडीन ऑइंटमेंट लगाएंगे। पकाने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, उसमें चीरा लगाएंगे। चीरा लगाने के लिए कौन सा उपकरण काम लेते हैं हम, बिस्टुरी काम लेते हैं, जिसे हम साइंस नाइफ बोलते हैं। तो उसके लिए हम क्रिस क्रॉस चीरा लगाते हैं, ठीक है, और मवाद को बाहर निकालते हैं और सफाई करते हैं। उसके लिए पायोजेनिक मेम्ब्रेन तोड़नी पड़ेगी। और हम ड्रेसिंग कैसे करते हैं एंटीसेप्टिक, तो एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग करते हैं बिस्मथ आयोडोफॉर्म में पैराफिन पेस्टिस यानी बी I P P से इसकी एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग करते हैं। अब बात करेंगे सिस्ट का उपचार, ये तो हो गया एब्सेस का, अब बात करेंगे सिस्ट का उपचार। तो देखो सर्जरी के द्वारा सिस्ट को शरीर से बाहर निकाल देंगे सर्जिकल एक्साइजेशन के द्वारा, ठीक है। सिस्ट को पंचर करके तरल पदार्थ या अर्ध ठोस पदार्थ को बाहर निकाल देंगे और टिंचर आयोडीन से एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग कर देंगे। ये अपने दोस्तों सिस्ट का उपचार हो जाएगा। अभी बात करेंगे हेमोटोमा हेमेटोमा की उपचार की बात करेंगे। तो देखो हेमेटोमा का उपचार क्या है, आइस पैक, ठीक है, और ल्यूगोल आयोडीन और पोविडीन आयोडीन लगाएंगे। और ट्यूमर का उपचार क्या है, विकिरण रेडिएशन के द्वारा एंटी कैंसर या एंटी ट्यूमर ड्रग देंगे, जैसे बिनक्रिस्टिन, ठीक है, बिनबिलिस्टिन, ये सभी क्या हैं, एंटी कैंसर ड्रग हैं। थुगा। अब देखो हम बात करेंगे एब्सेस के प्रकार की, इसके एब्सेस के प्रकार की। तो एब्सेस के प्रकार में पहला है पिस्टल। पिस्टल क्या होता है, छोटे आकार की एब्सेस होती है। उसके बाद है इरिसिपेला, बड़े आकार की एब्सेस होती है। हॉट एब्सेस क्या होती है, ये एक्यूट इन्फ्लामेशन से बनती है। कोल्ड एब्सेस क्या होती है, ये क्रोनिक इन्फ्लामेशन से बनती है। उसके बाद है योगोल, भैंसा या सांड की गर्दन पर गाड़ी खींचने की वजह से बनने वाली जो एब्सेस होती है क्या कहलाती है, वो क्या कहलाती है? योग योग गोल कहलाती है। उसके बाद है सैडल गोल, यानी कि घोड़े की पीठ पर काठी के द्वारा लगाए गए घर्षण से बनने वाली एब्सेस होती है, वो क्या कहलाती है? सैडल गोल कहलाती है। उसके बाद एक्न, एक्न होती है वो सेबेसियस ग्रंथि में बनने वाली एब्सेस होती है। ठीक है दोस्तों, ये तो अपने एब्सेस के प्रकार हो गए। अभी बात करने वाले हम सिस्ट के प्रकार की। तो देखो सिस्ट के प्रकार में पहले रिटेंशन सिस्ट क्या होती है? बाह्य स्रावी ग्रंथियों की नलिका में बनने वाली जो सिस्ट होती है वो क्या कहलाती है? रिटेंशन सिस्ट कहलाती है। जैसे कि सेलेब्री सेलेब्री सिस्ट हो जाएगी, रेनुला हो जाएगी और हनी सिस्ट हो जाएगी। उसके बाद डर्मोइड सिस्ट, तो वह सिस्ट जिसमें बाल एवं सीबम पाए जाते हैं क्या कहलाती है? डर्मोइड सिस्ट कहलाती है, जैसे ऊंट की गर्दन में देखने को मिलती है। उसके बाद है इनकैप्सुलेटेड सिस्ट, यानी कि परजीवी के चारों ओर पाई जाने वाली सिस्ट, तो इसका उदाहरण हो जाएगा हाइड्रेटेड सिस्ट। ठीक है, हाइड्रेटेड सिस्ट। उसके बाद है एक्जुडेशन सिस्ट। तो एक्जुडेशन सिस्ट क्या होती है? शरीर की गुहा में तरल पदार्थ इकट्ठा होने की वजह से बनने वाली सिस्ट होती है, वो क्या कहलाती है? एक्जुडेशन सिस्ट होती है। जैसे हाइड्रोसील, हाइड्रोसील क्या होता है? बिटसड़ों में पानी का भर जाना। उसके बाद है कंजेनाइटल सिस्ट। कंजेनाइटल सिस्ट क्या होता है? भ्रूण की गुहा के बंद ना होने के कारण बनने वाली जो सिस्ट होती है वो क्या कहलाती है? कंजेनाइटल सिस्ट कहलाती है, जिसमें यूरेकल सिस्ट आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये अपने सिस्ट के प्रकार हो गए। अभी बात करने वाले हैं ऑपरेशन, यानी कि उपचार से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। तो देखो फायरिंग क्या होता है? फायरिंग क्या होता है? फायरिंग जिसे हम बोलते हैं थर्मोकॉटरी। थर्मो का मतलब होता है गर्म, कॉटरी का मतलब जलाना, यानी ऊतकों को जलाना। तो करते क्या है दोस्तों, लोहे की गर्म छड़ से त्वचा को पूर्ण गहराई तक जलाते हैं। ठीक है, लोहे की गर्म छड़ से त्वचा को पूर्ण गहराई तक जलाना क्या कहलाता है? फायरिंग कहलाता है। तो इसके लिए हम क्या काम लेते हैं? फायरिंग आयरन काम लेते हैं। उपकरण होता है जिसको हल्का लाल रंग होने तक गर्म करके काम में लिया जाता है। यह उपचार का परंपरागत तरीका था, परंपरागत तरीका है। यह काउंटर इरिटेंट की तरह कार्य करता है। यह सामान्यतः रेस हॉर्स में लोअर लेग इंजरी के उपचार में काम लेते हैं। कौन सा तरीका? फायरिंग। अभी देखो बात करने वाले हैं हम एम्पुटेशन ऑफ टेल की। एम्पुटेशन ऑफ टेल क्या होता है? पूंछ को काटना। तो पूंछ को कब काटते हैं हम, किन परिस्थितियों में काटते हैं? एक तो टेल गैंग्रीन हो जाता है, एक टेल फ्रैक्चर होता है। टेल गैंग्रीन क्या हो जाता है दोस्तों? टेल गैंग्रीन किसे कहते हैं? यानी कि जो मृत होते हैं ना, मृत ऊतक जिनको हम नेक्रोसिस ने, नेक्रोटिक टिश्यू बोलते हैं, उनमें क्या है, इन्फेक्शन का हो जाना या पस का हो जाना क्या कहलाता है? टेल गैंग्रीन कहलाता है। उसके बाद है एनेस्थीसिया कौन सा काम लेते हैं? एपिडूरल एनेस्थीसिया, दो परसेंट लिग्नोकेन एचसीएल काम लेते हैं। अब देखो ऑपरेशन के दौरान रक्तस्राव को रोकने, रोकने के लिए हम टॉर्निक्विट लगाते हैं। टॉर्निक्विट वो होता है जो पूंछ के आधार पर हम उसको बांध देते हैं, जिससे ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। और पूंछ पर बी आकृति या अर्ध अर्धवृत्ताकार चीरा लगाते हैं, ठीक है। और त्वचा पर सिंपल इंटरप्टेड या हॉरिजॉन्टल मैट्रेस सूचर लगाते हैं। उसके बाद है दोस्तों डॉकिंग। डॉकिंग क्या होता है? यानी कि पूंछ काटना। डॉकिंग क्या होता है? जानवर को सुंदर दिखाने के लिए उसकी पूंछ काटना, ठीक है। जानवर को सुंदर दिखाने के लिए उसकी पूंछ काटना क्या कहलाता है? डॉकिंग कहलाता है। अब डॉकिंग की देखो उम्र, यानी पप क्या होता है? कुत्ते का बच्चा होता है, उसमें डॉकिंग की उम्र क्या होती है? तीन से पाँच दिन की उम्र पर क्या करते हैं? डॉकिंग करते हैं। उसके बाद लैम्ब, लैम्ब यानी भेड़ का बच्चा, भेड़ के बच्चा में डॉकिंग की उम्र कितनी होती है? एक से दो सप्ताह होती है। उसके बाद है डीबडिंग। डीबडिंग क्या होता है? डीबडिंग होता है सींग रोदन। तो सींग को निकलने से रोकने के लिए हॉर्न बड को जलाकर नष्ट करना क्या कहलाता है? डीबडिंग कहलाता है। तो बछड़े में सिंगरोदन की उम्र कितनी होती है? दस दिन की उम्र से पहले हम सिंगरोदन करना चाहिए। अब इसकी दो विधि है, एक तो केमिकल मेथड है और एक इलेक्ट्रिकल मेथड है। तो केमिकल मेथड में हम दोस्तों एक तो कास्टिक पोटास काम लेते हैं के ओ एच, ठीक है, एक लेते हैं कास्टिक सोडा यानी कि एन ए ओ एच, इसके द्वारा जलाते हैं। एक लेते हैं हम इलेक्ट्रिकल मेथड। तो इसमें क्या करते हैं हम इलेक्ट्रिकल डीहॉर्नर काम लेते हैं, जिसका जो टेम्परेचर होता है ना वो एक हज़ार एक हज़ार डिग्री फ़ारेनहाइट होता है दस सेकंड के लिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद है डीहॉर्निंग। डीहॉर्निंग क्या होता है? एम्पुटेशन ऑफ हॉर्न यानी कि सींग को काटना। तो सींग को काटना, सींग को कब काटेंगे? जब हॉर्न कैंसर हो जाएगा, इरिपेरेबल इंजरी हो जाएगी, ठीक है, यानी कि चोट लग जाएगी कोई। निश्चित कौन सा काम लेते हैं? तो इसमें हॉर्न एम्पुटेशन में हम क्या करते हैं, कॉर्नुअल नर्व ब्लॉक करते हैं, जिसमें दो परसेंट लिग्नोकेन एचसीएल के द्वारा कॉर्नुअल नर्व ब्लॉक करते हैं। और क्या करते हैं, सींग के आधार पर दीर्घवृत्ताकार यानी कि इलिप्टिकल चीरा लगाते हैं। उपकरण कौन सा काम लेते हैं? सौ एवं वायर से सींग को काटते हैं। और रक्तस्राव को रोकने के लिए दोस्तों हम पॉइंट फायरिंग या के एम एन ओ फोर के क्रिस्टल काम में लेते हैं। और सूचर कौन से लगाते हैं? इंटरप्टेड मैट्रस सूचर पैटर्न काम में लेते हैं, ठीक है ना। अब बात करेंगे हम टैटूइंग की। तो देखो टैटूइंग क्या होता है, यानी कि जानवर की पहचान के लिए शरीर को गोदना क्या कहलाता है? टैटूइंग कहलाता है। यह भेड़ बकरियों में सबसे ज़्यादा काम में लिए जाने वाला पहचान का स्थायी तरीका होता है टैटूइंग। तो टैटूइंग कहाँ करते हैं? उचित स्थान क्या है इसका? कान की आंतरिक सतह पर दोनों सिराओं के मध्य। उसके बाद है दोस्तों डिसलोकेशन। डिसलोकेशन को बोलते हैं लग्जेशन। क्या होता है ये? किसी जोड़ की हड्डियों में, यानी कि किसी जोड़ में हड्डियों की आर्टिकुलर सतह का विस्थापित हो जाना क्या कहलाता है? डिसलोकेशन कहलाता है, ठीक है। तो जोड़ में किसी भी हड्डी का अपनी स्थिति से विस्थापित हो जाना क्या कहलाता है? डिसलोकेशन कहलाता है। डिसलोकेशन का उपचार कैसे करते हैं हम? रिडक्शन व रिटेंशन तरीके से करते हैं, ठीक है। उसके बाद है upward luxation, upward fixation, upward fixation of patella. तो क्या होता है ये? पटेला का फीमर की ट्रोक्लिया के ऊपर खिसक कर स्थिर हो जाना क्या कहलाता है? अपवर्ड फिक्सेशन कहलाता है। तो देखो लक्षण क्या होते हैं इसके, यानी कि जानवर का जो पश्चपाद होता है ना वो एक्सटेंशन अवस्था में, यानी कि पीछे की ओर खिंची हुई अवस्था में लॉक हो जाता है और जानवर पश्चपाद को जमीन से रगड़ता हुआ चलता है। इसका उपचार दोस्तों क्या है? मेडियल पटेलर डेस्मोटोमी यानी कि एमपीडी, यानी कि जो मेडियल पटेलर लिगामेंट होता है उसमें चीरा लगाते हैं। ये तो हो गया इसका सामान्य उपचार, ठीक है, सर्जिकल ट्रीटमेंट हो गया ये तो। अब बात करेंगे हम केमिकल ट्रीटमेंट की। तो केमिकल ट्रीटमेंट के लिए क्या करते हैं हम पाँच एम एल क्लोरोफॉर्म लेते हैं और पाँच एम एल टर्पेंटाइन ऑयल काम में लेते हैं, ठीक है। पाँच एम एल तो क्लोरोफॉर्म काम लेते हैं और पाँच एम एल टर्पेन टर्पेंटाइन ऑयल काम में लेते हैं, जिससे क्या है हम स्टाइपल जॉइंट में दे देते हैं, स्टाइपल जॉइंट में नहीं देते हैं सॉरी, ठीक है, तो उसको हम वहाँ दे देते हैं। हम बात करते हैं ऊँट की, तो ऊँट में मेडियल पटेलर लिगामेंट होता है वो अनुपस्थित होता है, ठीक है। तो ऊँट में अपवर्ड लग्जेशन ऑफ पटेला के उपचार में हम पंद्रह एम एल क्लोरोफॉर्म और पंद्रह एम एल टर्पेंटाइन ऑयल इंजेक्शन के माध्यम से स्टाइपल जॉइंट में देते हैं। स्टाइपल जॉइंट में किसमें देते हैं? ऊँट में देते हैं, ठीक है।
उसके बाद बात करेंगे हम घाव की। घाव क्या होता है? घाव बुंड। तो देखो घाव क्या होता है, मुलायम ऊतकों जैसे त्वचा हो गई, फेसिया हो गई, मांसपेशी हो गई, तो उसकी कंटिन्यूटी का भंग हो जाना है, निरंतरता का भंग हो जाना है, टूट जाना क्या कहलाता है? घाव कहलाता है। घाव के प्रकार की बात करें तो पहला होता है क्लोज वुंड, जिन्हें हम इंटरनल वुंड कहते हैं, ठीक है, यानी कि त्वचा की निरंतरता इसमें भंग नहीं होती है, जबकि त्वचा के नीचे के जो ऊतक होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो इसमें आ जाएंगे अपने कॉन्टूजन। क्लोज वुंड का मतलब दोस्तों बंद घाव, इंटरनल यानी आंतरिक घाव, ठीक है। तो पहला इसमें कॉन्टूजन। कॉन्टूजन क्या होता है? ब्लंट ऑब्जेक्ट यानी भोंते भोंटे हथियार के प्रहार की वजह से त्वचा के नीचे ऊतकों का नष्ट होना क्या कहलाता है? कॉन्टूजन कहलाता है, ठीक है। अगला है ब्रूइस यानी कि नील पड़ना। तो ये एक माइल्ड डिग्री कॉन्टूजन है जिसमें त्वचा के नीचे जो कैपिलरीज होती है ना केस का, वो क्या है, नष्ट हो जाती है और त्वचा का रंग कैसा होता है, रेडिश ब्लू हो जाता है, नीले कलर का हो जाता है। उसके बाद है हेमेटोमा। तो देखो हेमेटोमा क्या होता है, सतही सिरा नष्ट होने के कारण त्वचा के नीचे असामान्य गुहा में रक्त का इकट्ठा होना या रक्त का थक्का जमना क्या कहलाता है, हेमेटोमा कहलाता है। तो हेमेटोमा उदाहरण जैसे कि यूरल हेमेटोमा, ठीक है, ईयर में नष्ट होने के कारण कुत्ते के ईयर फ्लैप में रक्त का इकट्ठा होना। उसके बाद है दोस्तों ओपन वुंड, ओपन वुंड या एक्सटर्नल वुंड। तो होता क्या है इसमें, यानी कि त्वचा त्वचा की निरंतर भंग हो जाती है एवं घाव भारी वातावरण के संपर्क में रहता है। तो इसके निम्न प्रकार देखो, एक तो इंसाइज वुंड। इंसाइज वुंड क्या होता है, धारदार हथियार से बना घाव जिसकी परिधि नियमित एवं स्पष्ट हो, जैसे चाकू, स्कैल्पल, रेजर ब्लेड से बनने वाला घाव। उसके बाद है लेसरेटेड वुंड। लेसरेटेड वुंड क्या होता है, वह घाव जिसकी परिधि अनियमित एवं अस्पष्ट हो, जैसे कटीले तारों एवं कटीली झाड़ियों से बनने वाला घाव, यानी कि जो लेसरेटेड वुंड होता है सबसे ज़्यादा बकरी में देखने को मिलता है। और इसमें जो हम सूचर काम में लेते हैं वो कौन से लेते हैं, टीट फिस्टुला काम में लेते हैं, ठीक है। उसके बाद है पेनेट्रेटिंग वुंड। तो पेनेट्रेटिंग वुंड क्या होता है, लंबी नुकीले हथियार से बनने वाला घाव जिसमें शरीर की गुहा में संक्रमण फैलने का खतरा रहता है, जैसे जैसे हो जाएगा अपना गोरेड वुंड, गोरेड वुंड हो जाएगा, यानी कि जानवर के सींगों से होने वाला घाव। उसके बाद है पंचर्ड वुंड। पंचर्ड वुंड क्या होता है, छोटे नुकीले हथियार से बनने वाला घाव, जैसे कील से बना घाव। उसके बाद है परफोरेटिंग वुंड। परफोरेटिंग वुंड क्या होता है, शरीर के आर पार बनने वाला घाव जिसमें प्रवेश एवं निकासी के दो छिद्र बनते हैं और दोनों छिद्रों का आकार समान होता है। उसके बाद है गनसूट वुंड। गनसूट क्या होता है, बंदूक से बनने वाला घाव, बंदूक की गोली से बनने वाला घाव जिसमें प्रवेश एवं निकासी के दो छिद्र बनते हैं, निकासी वाले छिद्र का आकार प्रवेश से बड़ा होता है, ठीक है। उसके बाद है ब्रूलेंट। ब्रूलेंट का मतलब क्या होता है, वायरस, विषाणु या जीवाणु के संक्रमण से पुस्टल या वेसिकल सा बनना क्या कहलाता है, ब्रूलेंट वुंड कहलाता है। जैसे कि अपने एफ एम डी वायरस हो जाएगा, ठीक है, F M D virus, anthrax, T B के विषाणु द्वारा बनने वाला घाव। उसके बाद है पॉइजन वुंड। पॉइजन वुंड क्या होता है, जहरीले कीड़े काटने से बनने वाला घाव। उसके बाद है एब्रेजन। एब्रेजन क्या होता है, खरों से त्वचा की ऊपरी परत का हट जाना। उसके बाद एवल्जन वुंड, खुर या सींग का शरीर से अलग होना।
खुर या सींग का शरीर से अलग होना क्या कहलाता है? एवल्जन वुंड कहलाता है। इस प्रकार के घाव में ऊतकों की वास्तविक हानि होती है। उसके बाद है ग्रेनुलेटिंग वुंड, तो ऐसा घाव जिसमें सही होने की क्षमता हो, ऐसा घाव जिसमें सही सही होने की क्षमता हो। उसके बाद है अल्सरेटिंग वुंड, ऐसा घाव जिसमें सही होने की क्षमता ना हो या बहुत कम हो। उसके बाद है दोस्तों असेप्टिक वुंड, तो देखो असेप्टिक वुंड क्या होता है, असेप्टिक वुंड क्या होता है? सर्जरी करते समय बनाया जाने वाला घाव जो संक्रमण रहित होता है उसे बोलते हैं असेप्टिक सर्जरी, ठीक है, असेप्टिक वुंड बोलते हैं। उसके बाद है कंटामिनेटेड वुंड, यानी कि संक्रमण युक्त घाव जिसमें सूक्ष्म जीव उपस्थित होते हैं। अब देखो अब बात करने वाले अन्य महत्वपूर्ण घाव जैसे रेबीज वुंड है। रेबीज जानवर, रेबीज वुंड कब होता है? रेबीज जानवर के काटने से होने वाला घाव, और इस इस घाव को साबुन के घोल से साफ करना चाहिए और इसमें सूचर नहीं लगाना चाहिए। उसके बाद है मैगट वुंड, मैगट यानी क्या होते हैं? कीड़े होते हैं, मक्खी के लार्वा यानी कि मैगट से होने वाला घाव। तो मैगट को मारने के लिए एवं बाहर निकालने के लिए हम क्या काम में लेते हैं? तारपीन का तेल या क्लोरोफॉर्म, एक अनुपात एक में काम में लेते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे हम घाव का उपचार। तो माइल्ड, इसमें माइल्ड एंटीसेप्टिक काम में लेते हैं, यानी कि जैसे जीरो पॉइंट एक परसेंट से जीरो पॉइंट दो परसेंट के एम यानी कि लाल दवा काम में लेते हैं। उसके बाद पोविडीन आयोडीन, तो इसकी कार्य करने की क्षमता फ्री आयोडीन की उपलब्धता पर निर्भर करती है। पोविडीन आयोडीन का दस परसेंट घोल, फ्री आयोडीन की उपलब्धता कम होगी इसलिए इसका एंटीसेप्टिक रिएक्शन कम होगा। पोविडीन आयोडीन का एक परसेंट घोल, फ्री आयोडीन की उपलब्धता ज़्यादा होगी इसलिए इसका एंटीसेप्टिक एक्शन ज़्यादा होगा। तो पोविडीन आयोडीन को कान के संक्रमण के उपचार में काम में नहीं लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ओटोटॉक्सिसिटी करता है। ये दोस्तों महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब बात करेंगे हम फ्रैक्चर की। तो फ्रैक्चर क्या होता है? फ्रैक्चर क्या होता है? यानी कठोर ऊतकों जैसे अस्थि हो गई, उपास्थि हो गई, तो उनकी निरंतरता का भंग होना क्या कहलाता है? फ्रैक्चर कहलाता है। फ्रैक्चर के लक्षण है दोस्तों डिफॉर्मिटी यानी कुरूपता, लॉस ऑफ फंक्शन कार्य की हानि, एबनॉर्मल मोबिलिटी यानी कि असामान्य गतिशीलता, उसके बाद पेन यानी दर्द, उसके बाद क्रेपिटस यानी चरचराहट। ये हो गई फ्रैक्चर के लक्षण। अब फ्रैक्चर के वर्गीकरण की बात करेंगे तो देखो फ्रैक्चर के वर्गीकरण की, तो फ्रैक्चर साइट के वातावरण के संपर्क के आधार पर पहला इसमें सिंपल फ्रैक्चर या क्लोज फ्रैक्चर। तो होता क्या है कि फ्रैक्चर साइट वातावरण के संपर्क में नहीं रहती है, इसमें हड्डी टूटती है लेकिन त्वचा नहीं टूटती, ठीक है, त्वचा नष्ट नहीं होती है, इसे हम क्या बोलते हैं? क्लोज वुंड बोलते हैं, क्लोज वुंड होता है। उसके बाद है कंपाउंड फ्रैक्चर या ओपन फ्रैक्चर। इसमें फ्रैक्चर साइट सीधे वातावरण के संपर्क में रहती है। इस प्रकार के फ्रैक्चर में हड्डी टूटने के साथ साथ त्वचा, ऊतक, मांसपेशी एवं रक्तवाहिनियाँ नष्ट हो जाती है। उसके बाद दोस्तों फ्रैक्चर लाइन के विस्तार के आधार पर, तो इसमें पहला है इनकम्प्लीट फ्रैक्चर। इनकम्प्लीट फ्रैक्चर में हड्डी की निरंतरता पूर्णतः भंग नहीं होती है। उसके बाद है कंप्लीट फ्रैक्चर, इसमें हड्डी की निरंतरता पूर्णतः भंग हो जाती है, यानी कि हड्डी पूर्णतः दो या दो से अधिक भागों में विभाजित हो जाती है, ठीक है ना। उसके बाद है इनकम्प्लीट फ्रैक्चर के प्रकार।
तो इनकम्प्लीट फ्रैक्चर के प्रकार में पहला है green stick fracture. Green stick fracture क्या होता है कि नवजात जानवरों में लचीली हड्डियों का हरी लकड़ी की तरह टूट जाना क्या कहलाता है, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर कहलाता है। उसके बाद है फिशर फ्रैक्चर, यानी कि हड्डी में दरार पड़ना। उसके बाद है डिप्रेशन फ्रैक्चर, यानी कि हड्डी में धसाव होना, और ये किसमें देखने को मिलता है, मैक्सिला एवं फ्रंटल बोन में देखने को मिलता है। उसके बाद है कंप्लीट फ्रैक्चर। कंप्लीट फ्रैक्चर में जैसे ट्रांसवर्स फ्रैक्चर, ट्रांसवर्स फ्रैक्चर क्या होता है, फ्रैक्चर लाइन का ट्रांसवर्स होना। उसके बाद है ऑब्लिक फ्रैक्चर, ऑब्लिक फ्रैक्चर यानी फ्रैक्चर लाइन का ऑब्लिक होना। स्पाइरल फ्रैक्चर, स्पाइरल फ्रैक्चर किसे कहते हैं, फ्रैक्चर लाइन का घुमावदार होना, यह घुमावदार बल की वजह से होता है। उसके बाद है कम्यूटेड फ्रैक्चर, यानी कि दो या दो से अधिक फ्रैक्चर रेखाओं का एक बिंदु पर आकर मिलना क्या कहलाता है, कम्यूटेड फ्रैक्चर कहलाता है, जिसमें हड्डी कम से कम तीन या अधिक भागों में विभाजित होती है। यह सामान्यतः हाई एनर्जी ट्रोमा के कारण होता है। उसके बाद है दोस्तों मल्टीपल फ्रैक्चर। मल्टीपल फ्रैक्चर क्या होता है, हड्डी का छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित होना, ठीक है। उसके बाद है एवल्जन फ्रैक्चर। एवल्जन फ्रैक्चर क्या होता है, टेंडन के खिंचाव के कारण टेंडन से जुड़ा हुआ हड्डी का भाग टूटकर अलग हो जाता है। उसके बाद है इम्पैक्टेड फ्रैक्चर, हड्डी के कॉर्टिकल भाग का कैल्शियस भाग में धंस जाना, यह सामान्यतः लंबी हड्डियों में मेटाफाइसिस एवं डायफाइसिस के जंक्शन पर देखने को मिलता है। उसके बाद है दोस्तों मोन्टेजियल फ्रैक्चर। मोन्टेजिया फ्रैक्चर ये अल्ना के ओलेक्रेनन प्रोसेस का फ्रैक्चर है। हड्डी की कोशिकाओं की बात करें तो देखो ऑस्टियोसाइट क्या होती हैं, ये हड्डी की कोशिकाएं होती हैं जिनसे हड्डी मिलकर बनी होती है। उसके बाद है ऑस्टियोब्लास्ट, यानी कि हड्डी का निर्माण करने वाली कोशिकाएं होती हैं ऑस्टियोब्लास्ट। ऑस्टियोक्लास्ट क्या होती हैं, हड्डी की जो मैक्री मैक्रोफेज होती है जो हड्डी को नष्ट करने का काम करती हैं हड्डी। अब बात करें फ्रैक्चर के उपचार की, तो देखो फ्रैक्चर के उपचार में क्या करते हैं हम, यानी कि टूटी हुई हड्डी समसूत्री विभाजन की वजह से जुड़ती है, हड्डी सीधी रेखा से जुड़ जुड़े, इसके लिए हमारा कार्य टूटी हुई हड्डी के दोनों भागों को एक अक्ष में लाने के पश्चात स्थिर बनाना होता है, जिसे क्या बोलते हैं हम, फिक्सेशन या इमोबिलाइजेशन या अचलीकरण बोलते हैं। तो स्थिरीकरण के अपने दो तरीके होते हैं, एक तो एक्सटर्नल इमोबिलाइजेशन यानी कि बाह्य स्थिरीकरण, और एक होता है इंटरनल इमोबिलाइजेशन। तो हम बात करेंगे पहले बाह्य स्थिरीकरण की। तो इसमें खपच्ची या प्लास्टर ऑफ पेरिस त्वचा पर लगाया जाता है। तो देखो बात करते हैं पहले हम खपच्ची की। खपच्ची होती है फ्रैक्चर के उपचार में प्राथमिक चिकित्सा के तौर पर काम में ली जाती है। उसके बाद है पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है ना, plaster of Paris C S O four point एक बटे दो एच टू ओ, ये सबसे ज़्यादा काम ली जाने वाली कास्टिंग सामग्री होती है। बाह्य स्थिरीकरण, ठीक है ना, यह बाह्य स्थिरीकरण की सबसे ज़्यादा काम ली जाने वाली कास्टिंग सामग्री होती है। बैंडेज एवं पीओपी पाउडर को भिगोने के लिए 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान वाला गुनगुना पानी काम में लेते हैं, ताकि इसका जमाव, ठीक है, उचित समय पर हो। कितना काम लेते हैं, 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड वाला ताप, यानी कि बैंडेज एवं पीओपी पाउडर को भिगोने के लिए 30 डिग्री सेंटीग्रेड से 35 डिग्री तापमान वाला गुनगुना पानी काम में लेते हैं। और देखो उसके बाद है बाह्य अस्थिकरण को निम्न हड्डियों के फ्रैक्चर के उपचार में काम लेते हैं, यानी कि अग्रपाद की हड्डियाँ जैसे रेडियस अल्ना का उपचार, मेटाकार्मल का मेटाकार्पल का फ्रैक्चर होता है ना, उसमें काम लेते हैं। पश्चपात की हड्डी होती है जैसे टिबिया का फ्रैक्चर होता है, मेटाटार्सल का फ्रैक्चर होता है, उसमें काम लेते हैं। बाह्य अस्थिकरण को निम्न हड्डियों के फ्रैक्चर के उपचार में काम में नहीं लेते हैं, जैसे स्कैपुला का उपचार है उसमें काम नहीं लेते हैं, ह्यूमरस के फ्रैक्चर में काम नहीं लेते हैं, ठीक है, हिप बोन के फ्रैक्चर में काम नहीं लेते हैं और फ्रैक्चर के उपचार में काम में नहीं लेते हैं। अभी बात करने वाले हैं हम किसकी, अंतःस्थिकरण की, यानी कि इंटरनल इमोबिलाइजेशन की। तो इसमें देखो पहला है इंट्रामेडुलरी पाइनिंग, जिसे आईएमपी बोलते हैं। तो इसको कहाँ काम लेते हैं, फीमर एवं ह्यूमरस के डायफाइसिस को ठीक करने के लिए काम लेते हैं। ये लंबी हड्डी की मेडुलरी कैविटी में पिन को स्थिर किया जाता है। पिन को मेडुलरी कैविटी के अंदर डालने के लिए बोन पाइनिंग चक काम लेते हैं, ठीक है। भेड़ बकरी में एक पिन पर्याप्त होती है, जबकि गाय भैंस में दो या दो से अधिक पिन एक साथ काम लेते हैं, जिसे स्टैक पाइनिंग कहा जाता है। उसके बाद है ट्रांसफिक्सेशन, रेडियस अल्ना टिबिया के फ्रैक्चर में काम में लेते हैं। उसके बाद है बोन प्लेट, ये अंतःस्थिकरण का सबसे मजबूत तरीका होता है। उसके बाद है ऑर्थोपेडिक वायरिंग, स्पाइरल, कम्यूटेड एवं मल्टीपल फ्रैक्चर के सही करने के लिए काम लेते हैं। उसके बाद है दोस्तों बोन स्क्रू, बोन स्क्रू दो प्रकार के होते हैं, एक तो कॉर्टिकल स्क्रू, एक कैंसिलस स्क्रू। उसके बाद है टेंशन बैंड वायरिंग, तो एवल्जन फ्रैक्चर को सही करने के लिए काम में लेते हैं। उसके बाद है डायनेमिक कंप्रेशन प्लेट डीसीपी, ठीक है ना। और उसके बाद है दोस्तों ऊँट के मैंडिबल फ्रैक्चर, यानी कि ऊँट के मैंडिबल फ्रैक्चर को सही करने के लिए इंटरडेंटल बैंडिंग, ऊँट के मैंडिबल फ्रैक्चर को सही करने के लिए इंटर डेंटल वायरिंग काम लेते हैं। तो दोस्तों ये अपनी सर्जरी कंप्लीट हुई। और दोस्तों इसको बढ़िया से एक दो बार देख लेंगे तो आपके अच्छे से याद हो जाएगी, ठीक है दोस्तों।